हेलो दोस्तों, drishti PCS यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। मैं हूं गीतांजलि शुक्ला। आज हम यहाँ पर, क्योंकि बीते दिनों सड़सठवीं बीपीएससी का रिजल्ट आया है प्रीलिम्स का, और सड़सठवीं बीपीएससी की परीक्षा का कट ऑफ आप सभी जानते हैं कि काफ़ी हाई गया है। यहाँ पर हम आज इसी परीक्षा में कौन सा सेक्शन है जो सबसे महत्वपूर्ण है, जिससे लगभग हर वर्ष सवाल पूछे जाते हैं और उनकी सवालों की संख्या भी अन्य सवालों की संख्या या अन्य विषय के जो सवाल हैं उनकी संख्या से अधिक होते हैं। तो आज हम उसी विषय पर यहाँ पर सेशन लेने वाले हैं, यानी इतिहास, जो कि एक महत्वपूर्ण विषय है बीपीएससी की प्रीलिम्स परीक्षा के लिहाज से। इतिहास से लगातार हर वर्ष बीपीएससी की परीक्षा में बहुत अधिक सवाल पूछे जाते हैं, जिनका यदि हम औसतन निकालें तो लगभग 25 से 27 सवाल ऐसे होते हैं जो हर वर्ष इतिहास से पूछे जाते हैं। तो आज हम इसी बिंदु पर चर्चा करने वाले हैं कि जो बीपीएससी की परीक्षा है, प्रीलिम्स परीक्षा है, उसके लिए इतिहास की तैयारी को कैसे करें या इतिहास हम उसके लिए कैसे पढ़ें। तो अभी फिर से अगले साल यानी फरवरी में निर्धारित है डेट अड़सठवीं बीपीएससी की, तो अड़सठवीं बीपीएससी की परीक्षा में इतिहास की तैयारी कैसे करें, इसी पर आज हम सेशन शुरू करने वाले हैं। यानी बीपीएससी के लिए इतिहास कैसे पढ़ें, आज हमारा सेशन इसी पर आधारित होगा। तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि हर स्टेट की परीक्षा की जो अपनी प्रकृति है वह अलग है, और स्टेट की परीक्षा के साथ साथ चाहे वह एसएससी की परीक्षा हो, चाहे आरओ की परीक्षा हो या कोई भी अन्य परीक्षाएं हैं, इन सभी की प्रकृति अलग अलग होती है। और हम सभी जानते हैं, चूंकि यहाँ पर हम बात कर रहे हैं बीपीएससी के बारे में, तो बीपीएससी अपने आप में एक फैक्ट ओरिएंटेड एग्जाम है। यानी बीपीएससी लगातार कई वर्षों से ऐसे प्रश्न पूछती है जिसका फैक्ट आपको मालूम होना चाहिए, और फैक्ट के साथ साथ कुछ ऐसे भी सवाल आते हैं जो कि कंसेप्ट बेस्ड होते हैं, यानी यहाँ पर आपको कंसेप्ट पर भी पकड़ होनी चाहिए, लेकिन महत्वपूर्ण क्या है, फैक्ट। और यही फैक्ट ओरिएंटेड एग्जाम है बीपीएससी, जिसका अभी अड़सठवां जो एग्जाम है वह होने वाला है। आज हम यही इसी विषय पर चर्चा करेंगे कि अड़सठवीं जो बीपीएससी है, जो कि महत्वपूर्ण क्या है, हमने सभी एग्जाम्स में देखा, बीपीएससी के जितने भी अभी सेशन हुए हैं उन सब में हमने देखा कि इतिहास एक महत्वपूर्ण विषय रहा है, इससे लगभग 25 से 27 सवाल हर बार पूछे जाते हैं। तो आज हम इसी पर, इसी बिंदु पर चर्चा करेंगे कि इतिहास को कैसे पढ़ा जाए, कैसे इसमें सबसे ज्यादा स्कोर यहाँ पर लाया जाए, क्योंकि इसमें इतिहास की भूमिका सबसे अधिक है। तो आइए सबसे पहले हम देखते हैं कि पिछले जो वर्षों में बीपीएससी से संबंधित परीक्षा हुई है या स्टेट की जो परीक्षा हुई है, बिहार स्टेट की जो परीक्षा हुई है, उसमें इतिहास के जो प्रश्न हैं उनकी संख्या कितनी रही है।
तो यदि हम छप्पन से लेकर उनसठ, उनसठवीं जो बीपीएससी रही है उसकी बात करें तो लगभग उनतीस सवाल देखे गए हैं। इसके साथ ही साठ से यदि बासठवीं बीपीएससी की बात करें तो इसमें तैंतीस सवाल इतिहास से देखे गए हैं। इतिहास यहाँ पर पहला ही है, इतिहास से सवाल देखे गए हैं। इसके साथ ही तिरसठवीं, चौसठवीं, आप देखिए तिरसठवीं में चौंतीस सवाल थे, चौसठवीं में इक्कीस, पैंसठवीं में छब्बीस, यही छियासठवीं में पच्चीस और सड़सठवीं में भी हमने देखा कि लगातार उसमें पच्चीस से सत्ताईस सवाल देखे गए हैं जो कि इतिहास से संबंधित थे। यहाँ पर हम सबसे ज्यादा जो फोकस रखेंगे वह रखेंगे आधुनिक भारत के इतिहास के संदर्भ में, क्योंकि लगातार हमने ये ऑब्जर्व किया है कि पंद्रह से बीस सवाल आधुनिक भारत के इतिहास के रहते ही रहते हैं, स्पष्ट तौर पर इसी से सवाल पूछे जाते हैं। तो आइए सबसे पहले देखते हैं हम कि जो प्रीलिम्स की परीक्षा है बीपीएससी की या बीपीएससी की जो परीक्षा है उसमें कि, किस संदर्भ में सिलेबस का डिस्कशन यहाँ पर किया गया है, यानी सिलेबस के रूप में वहां पर क्या मेंशन किया गया है। तो उसमें मेंशन है भारत का इतिहास और बिहार के इतिहास की मुख्य विशेषताएं। यानी परीक्षार्थी जब एग्जाम देने जाता है तो सबसे ज्यादा जरूरी क्या है कि उस परीक्षार्थी को भारत का इतिहास और बिहार के इतिहास के बारे में, इसके इतिहास की मुख्य विशेषताओं के बारे में पता होना चाहिए। और यहाँ पर मुख्य रूप से क्या बिहार के इतिहास के बारे में मुख्य रूप से उसे पता होना चाहिए, क्योंकि ये राज्यवार परीक्षा है या स्टेट ओरिएंटेड परीक्षा है। इसके साथ ही और क्या मेंशन है, इतिहास में विषय के सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक पहलुओं में व्यापक सामान्य समझ पर जोर दिया जाएगा। यानी आपको बिहार के इतिहास के बारे में पता होना चाहिए, भारत के इतिहास के बारे में पता होना चाहिए, साथ ही सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक पहलुओं के बारे में यहाँ पर आपको जानकारी होना चाहिए, क्योंकि इसी पर व्यापक तरीके से जोर या व्यापक सामान्य समझ पर जोर इसमें दिए जाने की बात कही गई है। इसके साथ ही उम्मीदवारों से बिहार के इतिहास के व्यापक पहलुओं से परिचित होने की आशा की जाती है। यानी आपको बिहार के इतिहास के बारे में महत्वपूर्ण रूप से सभी जानकारियां, सभी तथ्य यहाँ पर इसके बारे में आपको मालूम होना चाहिए। साथ ही यदि अन्य बातों के बारे में बात करें तो भारत के स्वतंत्रता आंदोलन में बिहार की भूमिका सवालों के जवाब देने की आशा आपसे की जाती है। यानी आप यदि एग्जाम देते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि भारत के स्वतंत्रता आंदोलन में बिहार की क्या भूमिका रही है, बिहार से कौन से व्यक्तित्व इसमें शामिल रहे हैं, बिहार में कहाँ कहाँ पर इन आंदोलन का महत्वपूर्ण रूप से यहाँ पर स्थान रहा है, इस स्थान में कौन गवर्नर जनरल रहे हैं या कौन गवर्नर थे उस समय, इस स्थान में किस व्यक्ति ने यहाँ पर नेतृत्व किया है, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। इसके साथ ही भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन पर प्रश्न उन्नीसवीं सदी के पुनरुत्थान की प्रकृति और चरित्र से संबंधित होगा। तो आपसे भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, इससे जुड़े कौन-कौन सी समितियां हैं, इससे जुड़ी कौन-कौन सी संस्थाएं हैं, कौन-कौन से संगठन हैं, इन सभी के बारे में क्रम से कि सिस्टमैटिक कि कौन से सन में या किस वर्ष में किस समिति का यहाँ पर गठन किया गया, उस समिति में कौन अध्यक्ष रहे हैं, इनके बारे में भी, उस समिति को किसने बनाया यानी उसकी स्थापना किसने की, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। ये तो हमने देखा कि सिलेबस में क्या मेंशन है। अब हम देखेंगे कि आखिर हमें जो कौन से वो बिंदु हैं, यानी पूरे इतिहास की यदि हम बात करें तो इतिहास में सबसे ज्यादा, सबसे अधिक फोकस हमें किन चीजों पर रखना है।
तो यदि हम बात करें कि किन किन क्षेत्रों से या किन किन जगहों से सबसे ज्यादा यहाँ पर सवाल पूछे जाते हैं, तो यदि हम क्रम से बात करें तो सबसे पहला जो क्रम होगा वह होगा यूरोपियों का आगमन। यूरोपियों के आगमन में यदि देखें कि कैसे सवाल पूछे जाते हैं, क्योंकि हमने यहाँ पर बात भी की कि फैक्ट बेस्ड है, यानी यहाँ पर यह जानना जरूरी होना चाहिए कि सबसे पहले किस यूरोपीय कंपनी का यहाँ पर आगमन हुआ, कौन सी यूरोपीय कंपनी है जो यहाँ पर सबसे पहले आई, यानी कौन सबसे पहले आया, डच, पुर्तगाल, अंग्रेज, कौन, सब सबको पता है पुर्तगाल। गए सबसे बाद में कौन भारत से, यह भी हमें पता होना चाहिए। फैक्ट बेस्ड जितनी भी जानकारी है, इसके साथ ही इनकी पहली फैक्ट्री कहाँ पर थी, कब स्थापित की गई, कब, कहाँ सबसे पहले, जैसे अंग्रेज यदि भारत आए तो सबसे पहले वे कहाँ गए, किस क्षेत्र के राजा से उन्होंने सबसे पहले मुलाकात की, कहाँ पर उन्होंने अपनी पहली फैक्ट्री स्थापित की, इसके साथ ही पहले गवर्नर जनरल कौन रहे हैं और कंपनी की देखरेख उन्होंने कहाँ पर की। इसके साथ ही यह भी जानना जरूरी है कि जब अंग्रेज भारत आए या डच भारत आए या पुर्तगाली भारत आए तो उन्होंने भारत के साथ कौन-कौन सी चीजों का व्यापार किया, कौन-कौन सी चीजों से वे भारतीयों को परिचित कर पाए। ये सभी जानकारियां हमें यूरोपियों के आगमन के संदर्भ में होना चाहिए, खासकर कहाँ पर उनके फैक्ट्री थी, कहाँ से उन्होंने व्यापार शुरू किया, उस समय उनके जो फैक्ट्री के जो मालिक थे या उस समय हम कहें कि गवर्नर कौन थे, कौन उस पूरे क्षेत्र को देख रहे थे, ये सभी जानकारियां हमें वर्ष के साथ याद होनी चाहिए कि किस वर्ष कहाँ पर स्थापित की गई, ये सभी जानकारियां हमें याद होनी चाहिए। ये तो हमने देखा यूरोपियों के आगमन के संदर्भ में। अब यदि हम बात करें कि इसके बाद हमें वह कौन सा क्रम है जिसे याद होना चाहिए, जिसके बारे में हमें जानकारी होनी चाहिए, तो आप सभी जानते हैं कि सबसे महत्वपूर्ण क्या है इसके बाद सेक्शन हमारे लिए ब्रिटिश का जो विस्तार, यानी ब्रिटिश ने भारत में विस्तार के लिए कौन-कौन सी नीतियों को अपनाया। यदि हम सामान्य नीतियों की बात करें तो व्यपगत सिद्धांत आप सभी जानते हैं, कौन-कौन से सिद्धांत अपनाए, कौन-कौन सी जगहों पर उन्होंने यहाँ पर कब्जा किया। इसके बाद महत्वपूर्ण है प्रारंभिक विद्रोह, चूंकि विद्रोह से भी लगातार सवाल पूछे जाते हैं। इसमें विद्रोह में कौन-कौन से विद्रोह, तो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण क्या है, कृषक विद्रोह, क्योंकि कृषकों का विद्रोह भारत में, यदि हम बात करें भारत में, तो सबसे महत्वपूर्ण जो विद्रोह शुरू हुआ था वह बिहार से ही शुरू हुआ, हुआ था। इसलिए यहाँ पर कृषकों का विद्रोह काफी महत्वपूर्ण हो जाता है, जिसके लिए आपको जानना जरूरी है कि किस कृषक ने किस क्षेत्र से विद्रोह शुरू किया, किस चीज को लेकर विद्रोह शुरू हुआ। जैसे नील, नील की खेती को लेकर भी एक विद्रोह हुआ। इसके साथ ही आपको पता होना चाहिए कि किस वर्ष कौन सा विद्रोह हुआ और उस पूरे क्षेत्र में किसने उस विद्रोह को दबाने की कोशिश की। ये दबाना, विद्रोह को दबाना किसके क्रम में बात कर रहे हैं हम? अंग्रेजों के संदर्भ में, कि उस समय कौन गवर्नर जनरल था जिसने इस विद्रोह को दबाने की कोशिश की। इसके साथ ही कृषक विद्रोह के साथ आपको पता होना चाहिए बिहार में सबसे महत्वपूर्ण विद्रोह क्या था, जनजाति विद्रोह। तो यहाँ पर जनजाति विद्रोह भी काफी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं अपनी। जनजाति विद्रोहों के बारे में भी आपको पता होना चाहिए, चाहे वो संथाल विद्रोह हो, चाहे वह हो विद्रोह हो, चाहे वह कोल विद्रोह हो, इस सभी विद्रोहों के बारे में पता होना चाहिए। वो भी कैसे, वर्ष के साथ, इसके साथ ही किन किन लोगों ने इसमें पार्टिसिपेशन दिखाया, कौन के नेतृत्व करता रहे हैं, ये सभी आपको एक सिस्टमैटिक क्रम में पता होना चाहिए। क्योंकि लगातार बीपीएससी ऐसे सवाल भी पूछ रही है कि आपको एक साइड वर्ष दे दिया जाता है और एक तरफ आपको लिख दिया जाएगा नेतृत्वकर्ता या उस विद्रोह से संबंधित लोग। तो आपको यह या तो यह भी पूछा जा सकता है कि एक साइड आपको विद्रोह दे दिया, दूसरा वर्ष, तो आपको पता होना चाहिए कि संथाल विद्रोह किस वर्ष में हुआ था, या कोई वर्ष आपको दे दिया तो आपको पता हो। और ऐसे फिर वो सही मिलान या जोड़ी मिलान के लिए भी दे देते हैं और फिर नीचे आपको कूट दिया होता है, तो आपको पता होना चाहिए कि कौन सा विद्रोह किस वर्ष किया गया था या किस वर्ष कौन कौन उस विद्रोह में शामिल थे, किसने नेतृत्व किया, किस स्थान से इस विद्रोह की शुरुआत हुई। इसके साथ ही यहाँ पर महत्वपूर्ण है भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, क्योंकि भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन यह अपने आप में एक महत्वपूर्ण बिंदु है किसके लिए, इतिहास के लिहाज से। तो इतिहास के जो जो भी क्वेश्चन होते हैं उसमें सबसे ज्यादा भूमिका इन्हीं की होती है कि भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का जो क्रम शुरू हुआ वर्ष 1905 से लेकर 1900 यदि हम सैंतालीस तक की बात करें तो कौन-कौन से विद्रोह इसमें शामिल हो जाएंगे, इसके साथ ही किन-किन यहाँ पर संस्थाओं ने अपना सहयोग दिया, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के बाद इसके अधिवेशन कहाँ-कहाँ हुए हैं, अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की है, अध्यक्षता के साथ ही वर्ष, किस वर्ष में कौन सा अधिवेशन हुआ है और वह स्थान जहां पर अधिवेशन हुआ है। तो यहाँ पर महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि बिहार से संबंधित है, तो बिहार में जो अधिवेशन हुए हैं उनके बारे में आप खासतौर पर याद रखिए। लेकिन यहाँ पर आपको सभी अधिवेशन याद करने जरूरी हैं क्योंकि ये पूछ लिया जाता है, क्योंकि स्पष्ट रूप से हमने देखा था क्या मेंशन था, भारत का इतिहास और बिहार का इतिहास, यानी यहाँ पर भारत से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण संस्थाएं हैं वे भी यहाँ पर पूछ ली जाती है। इसके साथ ही अनुशीलन समिति के बारे में कई बार सवाल पूछ लिया गया है, तो यहाँ पर समितियों का जो गठन है यह भी महत्वपूर्ण है कि समिति का गठन क्यों हुआ, किस वर्ष किस समिति का गठन हुआ, यह भी आपको यहाँ पर जानना जरूरी है। इसके साथ ट्रेड यूनियन पे भी कई बार सवाल पूछा गया है, यानी यहाँ पर आपको ट्रेड यूनियन से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण तथ्य हैं वो भी जानने जरूरी हैं।
तो भारत छोड़ो आंदोलन, इसके साथ ही क्रिप्स मिशन कब आया, कैबिनेट मिशन कब आया, साइमन कमीशन, तो इन सभी का एक सिस्टमेटिक जो भी क्रम है उस क्रम को यानी कालक्रम के अनुसार आपको चीजें याद होनी चाहिए। तो इसका हम अभी नमूना भी देखेंगे कि बीपीएससी कैसे सवाल पूछती है कालक्रम के अनुसार, उसका जवाब आपको कमेंट सेक्शन में भी देना है। ये हमने देखा भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के संदर्भ में। यहाँ पर भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के संदर्भ के साथ जो बिहार में इतिहास से सवाल पूछे जाने वाला सबसे फेवरेट सेक्शन है वह है व्यक्तित्व। क्योंकि व्यक्तित्व पर कई बार सवाल बिहार की प्रीलिम्स की परीक्षा में पूछे जाते हैं, जिसमें खासकर सहजानंद सरस्वती, इन पर सवाल बनता ही बनता है। हर बार प्रीलिम्स की परीक्षा में इन्हें लेकर कोई ना कोई सवाल पूछा जाता है। ऐसे बहुत सारे व्यक्तित्व हैं जिन पर सवाल पूछा जाता है। और एक बड़ा सेक्शन है वह है धार्मिक सामाजिक सुधार आंदोलन का। तो धार्मिक सामाजिक सुधार आंदोलन से भी लगातार सवाल पूछे जाते हैं, तो यह भी आपको याद करना बहुत जरूरी है क्योंकि लगातार इससे सवाल पूछे जा रहे हैं कि किस, मान लीजिए पूछ, पूछ लिया जाता है ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की, किस वर्ष की, इसका मुख्य उद्देश्य क्या रहा है, ये सारे सवाल पूछे जाते हैं। इसके साथ ही बिहार राज्य में यदि देखें कि धार्मिक सा-, सामाजिक आंदोलन से संबंधित कौन व्यक्तित्व थे, तो इसके बारे में भी सवाल पूछा जा सकता है। इसके बाद पूरे भारत में कौन-कौन से धार्मिक सुधार आंदोलन हुए हैं, सामाजिक सुधार आंदोलन हुए हैं, इससे भी सवाल बीपीएससी प्रीलिम्स परीक्षा में इतिहास के लिहाज से कई बार पूछा गया है। प्रेस से संबंधित कई ऐसे यहाँ पर एक्ट आए हैं या एक्ट लाए गए हैं जिसमें वर्नाकुलर एक्ट, तो इससे संबंधित कई, कई बार सवाल पूछा गया है। यहाँ पर जितनी भी पत्रिकाएं हैं या आप कहें कि समाचार पत्र हैं, पत्रिकाएं, समाचार पत्र, इन समाचार पत्र के संपादक कौन रहे हैं, समाचार पत्र का नाम क्या रहा है और इसे किस वर्ष संपादित किया गया, किस वर्ष की शुरुआत हुई, ये सभी आपको क्रमवार सिस्टमैटिक तरीके से याद होना चाहिए। यानी व्यक्ति, व्यक्ति से संबंधित, यानी उससे संबंधित जो भी समाचार पत्र है वह और उसका संपादक वर्ष, ये आपको सिस्टमैटिक तरीके से याद होना चाहिए। इससे भी सवाल डायरेक्ट बीपीएससी में पूछ लिए जाते हैं। जनजातीय आंदोलन के बारे में हमने चर्चा कर ली, कृषक आंदोलन के बारे में भी हमने चर्चा कर ली, यहीं हमने प्रेस से संबंधित या पत्रिकाओं से संबंधित जो भी सवाल हैं उससे, उसके बारे में चर्चा कर ली। एक और महत्वपूर्ण सेक्शन है गवर्नर जनरल, यानी भारत में आने वाले जो भी गवर्नर रहे हैं, गवर्नर जनरल रहे हैं या वायसराय रहे हैं, तो इनका एक सिस्टमैटिक यहाँ पर क्रम रहा है, इसी क्रम में इन्हें याद करना यहाँ पर जरूरी है कि कौन से वायसराय भारत में कब आए, कौन से गवर्नर जनरल कब आए और इनका क्रम क्या रहा है, वर्ष के हिसाब से कौन-कौन सी नीतियों की इन्होंने भारत में शुरुआत की, या मान लीजिए जनसंख्या की शुरुआत किसने की, प्रेस की शुरुआत यहाँ किसने की। यहाँ पर एक और महत्वपूर्ण सेक्शन है शिक्षा के, शिक्षा को लेकर कौन-कौन से सुधार हुए हैं, यानी, यानी शिक्षा के सुधार से संबंधित कौन-कौन सी समितियां हैं, कौन-कौन से आयोग का गठन किया गया है, इसके बारे में भी आपको जानना जरूरी है, क्योंकि ऐसा हो सकता है सवाल पूछ लिया जाए कि भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम कब लाया गया, या सवाल पूछा जा सकता है हंटर आयोग के बारे में कि यह कब लाया गया, शिक्षा से संबंधित है क्योंकि हंटर आयोग दो हैं, आपको बताना है दूसरा हंटर आयोग कौन सा है। एक हंटर आयोग शिक्षा से संबंधित है, इसका वर्ष पूछ सकते हैं, इसका वर्ष पूछ सकते हैं, इसके साथ ही वर्ष पूछ सकते हैं शिक्षा से संबंधित जो भी एक्ट पास किए गए हैं उनके बारे में भी यहाँ पर पूछा जा सकता है। चार्टर आया था 1813 का, उसमें भी शिक्षा के लिए कुछ योगदान देने की बात की गई थी। यानी ऐसे सवाल फ्रेम किए जा सकते हैं जो भारत के जो इतिहास के संदर्भ में क्रम के अनुसार यहाँ पर महत्वपूर्ण रहे हैं, ऐसे सवाल प्रीलिम्स में पूछे भी जाते हैं, ये हमें पता है। यानी यहाँ पर हमें मुख्य रूप से इन सभी सेक्शन पर ध्यान देने की जरूरत है, यही हमारे फोकस के बिंदु हैं। इसके बाद हम देखेंगे कि कौन सी बुक्स हैं जो इन सभी को पढ़ने में हमारी मदद कर सकती हैं, यानी कौन-कौन सी किताबों को हमें यहाँ पर पढ़ना चाहिए। यदि हम किताबों की बात करें तो यहाँ पर महत्वपूर्ण बुक है सबसे पहले स्पेक्ट्रम और विपिन चंद्रा, इन दोनों बुक का आप अध्ययन कर सकते हैं। इसमें सिस्टमैटिक या क्रमवार यहाँ पर चीजें दी हुई हैं। सिस्टमैटिक कौन-कौन से यूरोपियों का आगमन, ये जो अभी हमने जिन पर चर्चा की, ये सभी एक क्रम, क्रम से दिया हुआ है, तो आप इसमें फैक्ट ओरिएंटेड और कॉन्सेप्ट भी आप क्लियर कर सकते हैं। इसके साथ ही यहाँ पर दृष्टि भी अपनी कुछ बुकलेट निकालती है जो कि बीपीएससी के लिहाज से महत्वपूर्ण है, जिसमें एक इसकी एक सीरीज है बीपीएससी सक्सेस सीरीज। इसमें बीपीएससी से संबंधित दो बुक्स हैं, एक तो प्रीलिम्स के लेवल पर है यानी प्री के लेवल पर है, और दूसरी बुक है मेंस के लेवल पर। इसमें प्रीलिम्स को लेकर कौन-कौन से प्रश्न हैं जो महत्वपूर्ण हैं, जो पिछले वर्षों में पूछे भी गए हैं और जिन प्रश्नों के आने की या पूछे जाने की संभावना है, वे सभी प्रश्न इसमें संकलित किए गए हैं और ठीक ऐसा ही मेंस के लिहाज से भी किया गया है। इसके साथ ही बिहार को ही ध्यान में रखते हुए, प्रीलिम्स की परीक्षा को ध्यान में रखते हुए और मेंस की परीक्षा को ध्यान में रखते हुए, खासकर प्रीलिम्स, यदि हम प्रीलिम्स की पर फोकस करें तो आप यहाँ पर अनुमान लगा सकते हैं कि जो अड़सठवीं बीपीएससी है, अड़सठवीं बीपीएससी को ध्यान में रखते हुए यहाँ पर बिहार से संबंधित आठ पुस्तकों का संकलन यहाँ पर दृष्टि ने निकाला है। इन आठ पुस्तकों को किस किस नाम से जाना गया है, बीपीएससी सीरीज।
बीपीएससी सीरीज में आठ पुस्तकें हैं, जिसमें से एक है इतिहास से संबंधित बुक बिहार भारत का इतिहास एवं कला संस्कृति, जिसमें मुख्य रूप से कला संस्कृति पर फोकस किया गया है, यानी प्राचीन भारत में जो भी महत्वपूर्ण स्थान रहे हैं, कौन-कौन से धर्म रहे हैं जो महत्वपूर्ण रहे हैं, क्योंकि जैन धर्म, बौद्ध धर्म हम सभी जानते हैं, बोधगया एक महत्वपूर्ण स्थान है बिहार में, नालंदा एक बहुत महत्वपूर्ण स्थान है बिहार में। तो इनसे संबंधित जो भी प्रश्न हैं जो प्रीलिम्स में पूछे जा सकते हैं, इन सभी का संकलन और संभावित प्रश्नों का संकलन इसमें है। इसके साथ भारत का इतिहास और बिहार के इतिहास से जुड़े कौन-कौन से प्रश्न हैं महत्वपूर्ण हैं, इन सभी का संकलन इसमें है। इन आठ पुस्तकों में एक तो है भारत का इतिहास, बिहार का इतिहास, कला संस्कृति, इसके साथ ही राज्य व्यवस्था, अर्थव्यवस्था और सीसेट से जुड़ी किताबें भी इसमें शामिल हैं। यानी अड़सठवीं बीपीएससी की परीक्षा में इतिहास के पोर्शन को मजबूत करने के लिए आप इस पुस्तक को ले सकते हैं, जिसमें आप क्विज को भी सॉल्व कर सकते हैं। यानी यहाँ पर आपको लास्ट में कुछ क्वेश्चंस दिए होंगे जिसका आपको जिसको आप सॉल्व करके टेस्ट सीरीज वाली भूमिका यहाँ पर अदा कर सकते हैं। तो ये तो हमने बात की कि किन किन पुस्तकों को हमें पढ़ना चाहिए। अब यहाँ पर महत्वपूर्ण है सड़सठवीं बीपीएससी में, क्योंकि अभी हमने बात की कि कैसे कैसे सवाल पूछे जाते हैं। तो सड़सठवीं बीपीएससी बीपीएससी में कौन कौन से सवाल हिस्ट्री के लिहाज से आप देखें कि महत्वपूर्ण रहे हैं और पूछे गए हैं, जिसमें से दो चार सवाल हमने लिए हैं। आप देख सकते हैं जिसका नमूना यानी प्रश्न पूछा गया था, कौन सी घटना सबसे पहले हुई। यहाँ पर आपको घटनाएं दी हुई हैं जिसको आपको याद रखना है कैसे, कालक्रम के अनुसार। यदि आपको ये सभी घटनाएं कालक्रम के अनुसार से याद हैं तो आप इस इस पूरे प्रश्न को हल कर पाते हैं, जिसमें क्या क्या था, भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव, क्रिप्स मिशन का प्रस्ताव, गवर्नर जनरल के पद पर लॉर्ड वेवेल का आगमन, कैबिनेट मिशन का आगमन, और ऑप्शन ई क्या था, उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक। इसका जवाब आपको कमेंट सेक्शन में देना है। इसके साथ ही एक और यहाँ पर सवाल था, क्या था, ईस्वी सन उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर में आयोजित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन का अध्यक्ष कौन था, जिसमें ऑप्शन क्या थे, वल्लभ भाई पटेल, मोतीलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू, राजेंद्र प्रसाद, उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक। इसका जवाब भी आपको कमेंट सेक्शन में देना है, काफी आसान सवाल है। इसके साथ ही ईस्वी सन 1917 के चंपारण सत्याग्रह से कौन संबंधित नहीं है, ध्यान रखिएगा। ये सवाल भी सड़सठवीं बीपीएससी में पूछा गया था, इसमें सवाल जिसके ऑप्शन थे जे बी कृपलानी, राजकुमार शुक्ल, राजेंद्र प्रसाद, राम मनोहर लोहिया, उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक। तो ऐसे सवाल हम देख पा रहे हैं। एक तो व्यक्तित्व के बारे में आपको पता होना चाहिए, फिर चंपारण सत्याग्रह के बारे में आपको पता होना चाहिए। ऐसा भी पूछा जा सकता था कि चंपारण सत्याग्रह निम्नलिखित में से किस वर्ष में हुआ। इसके बाद यहाँ पर आप देखिए लाहौर अधिवेशन के बारे में सवाल पूछा गया, यानी यहाँ पर कांग्रेस अधिवेशन महत्वपूर्ण हो जाते हैं और सभी अधिवेशन के साथ साथ वे स्थान भी महत्वपूर्ण हो जाते हैं, उस स्थान में किसने अध्यक्षता की ये भी महत्वपूर्ण हो जाता है। इसके साथ सवाल देखिए आप घटनाक्रम के बारे में पूछा गया है, जहां कौन कौन सी घटनाएं शामिल हैं, भारत छोड़ो आंदोलन, Cripps mission, governor general, cabinet mission.
तो हमने देखा कि जो जिन चीज़ों पर अभी हमने चर्चा की, जिन तथ्यों पर अभी हमने चर्चा की, वे सभी चीज़ें, वे सभी तथ्य यहाँ पर महत्वपूर्ण हैं, इसलिए सभी बिंदुओं पर हमें यहाँ पर बराबर जोर देने की जरूरत है। इन सभी चीज़ों पर, इन सभी विषयों पर बराबर से फोकस करने की जरूरत है। तो ये तो हमने देख लिया कि हिस्ट्री कैसे पढ़ें, कौन-कौन से सेक्शन पर ज़्यादा यहाँ पर जोर देने की जरूरत है ताकि आप इन्हें आसानी से हल कर सकें। और हिस्ट्री का वेटेज भी बहुत अधिक है, तो यहाँ पर चूंकि हिस्ट्री से प्रश्न ज़्यादा पूछे जाते हैं तो हिस्ट्री पर ज़्यादा फोकस करने की भी जरूरत है। इसके साथ ही साइंस और अन्य जो भी विषय हैं जो महत्वपूर्ण है बीपीएससी के लिहाज से, उस पर भी हम यहाँ पर सीरीज लेकर आएंगे। कट ऑफ पर भी बात करेंगे कि आखिर बीपीएससी के जो इतना ज़्यादा अधिक कट ऑफ गया है तो उसे कैसे आप यहाँ पर उस कट ऑफ तक आप कैसे पहुंचे, कैसे इसे सॉल्व करें या कैसे बीपीएससी में आप सिलेक्शन ले सकते हैं। तो आज के सेशन में इतना ही, मिलेंगे एक नए विषय के साथ। तब तक पढ़ते रहिए, रिवीजन करते रहिए। धन्यवाद।